honda की एस पी एक लॉन्च होने के बाद भी unicorn की पॉपुलैरिटी अभी भी बरकरार है। तो आइए जानते हैं ऑन रोड कीमत के साथ कम से कम डाउन पेमेंट और ईएमआई कितनी बनेगी। गाड़ी में आपका हेलोजन हेडलाइट ऑफर की जाती है, क्रोम की फिनिशिंग है, बल्ब वाले आपको मिलते हैं इंडिकेटर, एनालॉग मीटर आपको दी गई है, जैसे कि आप देख रहे हैं आरपीएम की मीटर है, स्पीडोमीटर है, फ्यूल की इंडिकेशन आपको मिल जाती है एनालॉग में ही। फाइबर के आपको चेन कवर ऑफर की जाएगी। यह है गाड़ी की शानदार रियर लुक। इसके कलर की बात करेंगे आम बोलचाल की भाषा में तो पहले आपको मिल जाती है पर्ल सायरन ब्लू, यह है ब्लैक वाली कलर, यह है ग्रे में, और चौथी आपको मिल जाती है रेड में honda की unicorn. honda के एम्बलम आपको थ्री में देखने को मिल जाएगा। इंजन आपको मिलता है एक सौ बासठ सीसी का, पैंतालीस के आसपास माइलेज कही जाती है, माइनर बदलाव हो सकता है। सीट हाइट आपको मिल जाती है सात सौ अंठानवे मिलीमीटर की। यह है गाड़ी के एग्जॉस्ट की डिजाइन। सामने आपको मिल जाता है एबीएस के साथ डिस्क ब्रेक। तो unicorn में केवल एक ही वेरिएंट आती है सिंगल में, तो इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख दस हजार एबीएस के साथ। रजिस्ट्रेशन के आपको देने पड़ेंगे पंद्रह साल के लिए बारह हजार दो सौ, इंश्योरेंस के आपको देने पड़ेंगे पांच साल के लिए ग्यारह हजार। तो ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख तैंतीस हजार रुपए से लेकर एक लाख सैंतीस हजार रुपए के अंदर ही। कम से कम आप अगर करते हैं तीस हजार रुपए तक की डाउन पेमेंट तो Loan Amount आपको लेना पड़ेगा एक लाख तीन हजार रुपए का। बारह परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी पांच हजार तीन सौ रुपए की। ढाई साल की बात करेंगे चार हजार चार सौ, तीन साल की बात करेंगे तीन हजार नौ सौ रुपए। सेकंड यहाँ पर हमने ली है चालीस हजार रुपए तक की डाउन पेमेंट, तो Loan Amount आपको लेना पड़ेगा नाइन्टी थ्री थाउजेंड का। बारह परसेंट ब्याज के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी चार हजार आठ सौ रुपए की। ढाई साल की बात करेंगे चार हजार, वहीं तीन साल की बात करेंगे पैंतीस सौ रुपए। थर्ड यहाँ पर हमने ली है काफी डिसेंट साठ हजार रुपए तक की डाउन पेमेंट, ताकि आपकी ईएमआई बहुत ही बजट में आए, तो Loan Amount आपको लेना पड़ेगा सेवेंटी थ्री थाउजेंड का बारह परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से। दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी तीन हजार सात सौ रुपए की। ढाई साल की बात करेंगे तीन हजार एक सौ और तीन साल की बात करेंगे दो हजार सात सौ रुपए। तो आप तीनों में से कोई भी प्लान ले सकते हैं। उत्तर प्रदेश में honda unicorn की कैश कीमत शुरू हो जाती है एक लाख तैंतीस हजार दो सौ रुपए से। बिहार में एक लाख इकतीस हजार छह सौ, दिल्ली में एक लाख तीस हजार, गुजरात में एक लाख सत्ताईस हजार आठ सौ, हरियाणा में एक लाख अट्ठाईस हजार, झारखंड में एक लाख चौंतीस हजार, राजस्थान में एक लाख तीस हजार, छत्तीसगढ़ में एक लाख तीस हजार पाँच सौ, एमपी में एक लाख तैंतीस हजार, उड़ीसा में एक लाख सत्ताईस हजार, महाराष्ट्र में इसकी ऑन रोड कीमत एक लाख तैंतीस हजार नौ सौ रुपए से शुरू हो जाती है। आप अगर रहते हैं दूसरे भी राज्य में दो से तीन हजार रुपये अप डाउन करके अपनी बजट को बना सकते हैं। और इस कीमत में हमने शामिल नहीं किए हैं कोई भी एक्सेसरीज के चार्ज। तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thanks for watching, stay tune with us.